केनेडा के रिफ्यूजल आने के क्या रिजन्स है राइट नाव बहुत सारी फाइल जो हैं वह स्टियस हैं फिर भी रिफ्यूजल आने हैं तो इसका रिजन्स आनने के लिए इस वीडियो को पूरा देखना हाई गाइस वैलकम टो मंजे इस वीडियो में मैं डिसक्स करने वाली हूँ रिफ्यूजल अबाउट कैनेडा वीजा सो प्रबैबली यह सब दिस्कॉशन होती थी कि अगर आपकी फाइल नौन स्टियस है या फिर फंडिंग नहीं है तो वह एक रिजन हो सकता था कि आपकी जो कैनेडा के रिफ्यूजल आ यह सारी रिफ्यूजल के कारण और आपकी प्रोफाइल को नहीं होने की टिप्स और ट्रिक्स जो है मैं इस वीडियो में देने वाली हूँ तो इस वीडियो को शेयर करना बिलकुन मत भूलिए तो अगर मैं बात करूं कैनेडा की पॉलिस के बारे में तो यह पॉलिस हमें क का नुकसान होता है और वो क्यों होता है क्योंकि अगर आप फाइल आव लोज कर रहे हैं अगर आप अप्लाइ कर रहे हैं तो उसके आपकी एजन्सी को जिसके आपकी एजन्ट की थ्रू आप लगा रहे हैं उसकी फीज या पर तगरिवन करकर के या फिर उसकी रिफंड ल लगाते हैं तो आपको वीजा नहीं मिलता है, वीजा सक्सेस्फूरी मिलता है, इसी कोई बात नहीं है, रिफ्यूसल के कई कारण हो सकते हैं, सबसे पहली बाद जो हम डिसकस करने वाले हैं, वह है गैप, अगर आपका 10 प्लस टो के बाद 2 साल से ज्यादा गैप है, वह एक नेगटीवली इंपेक्ट परता है, आज के दुरान, जो आज का एरा चल रहा है, जिस पेसेस पे कैनेडा जो है प्रोफाइल एक्स्ट्रैक्ट कर रहा है वीजास, उसमें अगर आपका जो गैप 2 साल से ज् तो आपका 50-50 chances रह जाते हैं, जिन बच्चों ने 2019 के बाद, जो 2019 में प्लस टो की हुई है और उसके बाद अभी तक अप्लाई नहीं किया है, तो साल से ज्यादा हो चुके हैं, उनके 50% chances हैं और जिन बच्चों के 2020 और 2021 में उनकी courses हुए हैं या प्लस टो हुई हैं, उनकी 100 percent chances है, so gap एक हमारा हो सकता है कि एक reason है refusal अगर आपकी profile में ऐसी कोई condition है, दूसरा है marking, अगर आपके subjects में 45, 48 या 50 marks हैं, तो आप जो हैं, वो without any doubt जो हैं, जो refuse हो जाओगे, इससे better जो है, आप अपनी profile मत लगाएं, उसका जो है आप reform subject का exam दोबारा देकर अपनी जो performance हाई कर करें, जो minimum category है, वो minimum 55 है, अगर आपके minimum किसी भी subject में 55 है, और आपके minimum किसी भी subject में 55 है, then you are like legible for Canadian visas, अब यहां पे जो अच्छी marking की में बात करूँ, of course 55 अबव होने चाहिए, 55 की नीचे जो हैं, वो hardly हो जाएंगे, marks के लावा, जो matter कर रहा है राए राइन वो है grading, अगर किसी बच्चे की marks में, जाब वो CBSE के हैं, या फिर ICSE के हैं, किसी भी subject में D1 या D2 है, वो एक negative impact है आपकी profile का, क्योंकि Canada की सारी studies जो है, वो grades में होती है, और उनके A, B, C, D जो grades चलते हैं, D वाले को बिल्कुल ही weak profile माना जाता है, weak student माना जाता है, और अगर आपने यहां स इसे ही D अपने grade लिया हुआ है, और फिर आप उसके लिए apply कर रहे हो, तो वो एक reason हो सकता है, कि आपके negatively impact हो, और आपका vision आए, और यह mark तब है, practical के marks चोड़ के नहीं बता रही हूं, practical के इलावा, अगर आपके D1, D2 है, तो आप negatively impact हो जाएगी, आपके profile negatively impact हो जाएगी, theoretical scores जो हैं, वो matter करते हैं, उसके बाद अगर मैं बात करूँ, backlog students, दिन बच्चों की backlogs हैं, वो एक reason हो सकता है, वो example, अगर किसी बच्चे की 4 साल की degree है, उसने 5 साल में complete की, तो वो एक साल जो है, वो extended period माना जाता है, और वो extended period जब आपके DMC जो submit होती है, उसमें जब दिखे तो वो एक question arise हो सकता है, कि इस बच्चे का जो है, यह degree extent क्यों हुई, यह बचा fail का, अगर fail का, तो eligible कैसे है, and so on, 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 so यह सारे जो questions है, यह available हो सकते हैं, rejection के कारण, इन सब के अलावा, अगर मैं बात करू, financial एक बहुत important point है, जो आपका backlog या फिर refusal का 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 बन सकता है, और अगर आपने financial की funds की बात करें, so funds is very important right now, अब यह बात नहीं रही कि आपने एक साल की फीस बढ़नी है, फिर आपने GIC बढ़नी है, then you are legible, अब funds जो है, वो बहुत important है, और funds की नाम पर अगर आप CA report सिखा रहे हो, तो वो एक रिजन हो सकता है, refusal का, I am repeating myself, अगर आप CA reports सिखा रहे हो, वो एक reason हो सकता है, refusal का, अगर आपने proper idea show की है, then आपकी profile एक good profile माने जाएगी, और अगर मैं saving की बात करो, so saving आपकी bank में है, that's good, बर फिर मैं आपको repeat करती हो, अगर आपने property या पिर CA की related कुछ funds दिखाए है, वो एक आपकी refusal का कारण हो सकता है कारण क्यों, क्योंकि वो हो सकता है कि possibility आपकी जो है, वो eligible हो जाए, बर वो आपके profile को बहुत complicated बना देगा, so उस complication का बचने की कारण, जो वो IRC की members है, वो आपकी profile refuse कर देंगे, course, course जो आप कर रहे हैं, वो plan के according होनी चाहिए, कि कौन सा आप course कर रहे है, और वहां दाकि आपका क्या impact बने वाला है, इस वीडियो को end करने से पहले, जो मैं main reason बताना चाहती हूँ, वो है SOP, बहुत सारे agency, जो कि मेरे आँखों के सामने भी होते हैं, बहुत सारे students से मैं सुनती भी हूँ, सिर्फ copy paste कर के जो है, वो SOP जो लिकर submit कर देते हैं, कैंडिन government, fool नहीं है बेवकूफ नहीं है, उनको कोई access नहीं चाहिए, उनको रटे रटाई chapter नहीं ही चाहिए आपके SOP में, एक original SOP चाहिए, जिसमें आपकी course, आपकी future goals और वहां की settlement या फिर return back की proper information चाहिए, तो यह सारे जो elements से आपकी refusal का कारण बनते हैं, और इसके अलावा अगर आपने profile enhance करानी है, तो नीचे ये दिएके numbers पर call भी कर सकते हैं